हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सब बढ़िया ही होंगे। तो आज यहाँ पर मैं बना रही हूँ राजस्थान की स्पेशल पालक और मूंग दाल मंगोड़ी की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी लगती है। तो यहाँ पे मैंने एक दाल, सॉरी एक कप मूंग की दाल की जो मंगोड़ी आती है वो ले ली है। इसको खलबट्टे में मैं कूट रही हूँ, थोड़ा थोड़ा लेके कूट रही हूँ क्योंकि खलबट्टा थोड़ा छोटा है। आप चाहो बड़े में ले सकते हो, किसी पॉलीथीन में भर के और अपनी उससे आप कूट सकते हो, तो उसमें भी काम हो जाएगा। जैसा आपको इजी लगे आप वैसा कर सकते हो। यहाँ पे हमने गैस पे रख लिया अपना कुकर। इसमें डाला है आधा चम्मच के करीब घी और ये हमने जो मंगौड़ी कूटी थी ना, इनको डाल देंगे हम हमारे कुकर के अंदर और इसे हम कर लेंगे थोड़ा सा रोस्ट, यानी भुनेंगे। और स्लो फ्लेम पे लगातार आपको चलाते रहना है। इसका कलर जब चेंज हो जाए थोड़ा सा, मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही इसको आप ब्राउन कर दो, ज़्यादा भी अगर हमने इसको रोस्ट कर लिया ना तो ये कुक होने में प्रॉब्लम करती है। तो देखिए इस तरह का टेक्सचर इसका आना चाहिए। यहाँ पर मैंने ढाई कप जो है पानी डाल दिया है। तो ढाई कप आपको पानी डालना है एक कप मंगौड़ी बनाते टाइम। अभी फ़िलहाल जब सिंगल मंगौड़ी की सब्ज़ी बनती है तब बात अलग है, बट अभी यहाँ पे आप थोड़ा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया, मैं और कुछ नहीं डाल रही हूँ हल्दी वगैरह। तो यहाँ पे एक कप जो है, सॉरी मतलब नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया है। साथ में यहाँ पे मैं थोड़े से राइस कुक कर रही हूँ क्योंकि और दाल हमारी बन गई है। तो बच्चे स्कूल से आए हैं और ये सब्ज़ी थोड़ा सा लगता है कम खाते हैं, मतलब वैसे जनरली कम ही खाते हैं सारे बच्चे सब्ज़ी आज के टाइम में, बट थोड़ा सा एक सब्सटीट्यूट हो जाता है। चलिए, तो यहाँ पे मैंने दो प्याज ले लिए हैं मीडियम साइज़ के, इनको बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। आप चाहो हाथ से चॉप करो, चाहे चॉपर में चॉप करो, जैसे भी आपको अच्छा लगे। कुकर में हमारी सीटियाँ आ रही हैं तो पाँच से छः विसल लेंगे मीडियम फ्लेम पर। यहाँ पे मेरी हरी मिर्ची भी कट चुकी है और प्याज में से बहुत मतलब काटने पर आँसू आ रहा है। अब यहाँ पे हमने जो लहसुन है ना उसको भी बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा चाकू से इस तरह से प्रेस कर देते तो और अच्छे से वो क्रश हो जाएगा। अब दो टमाटर ले लिए, आप चाहो तो मिक्सी में पीस के इसकी प्यूरी बना सकते हो या फिर जो ये टमाटर को इस तरह से मैं चॉपर में कर लेती हूँ, प्यूरी की ज़रूरत ही नहीं है। इसमें भी काफ़ी एकदम फाइन जो है ना चॉप हो जाता है, बिल्कुल एकदम बारीक बारीक बढ़िया वाला चॉप होता है। तो मिक्सी चलाने की ज़रूरत ही नहीं है, हाथ से ही काम करते हैं, हाथ की भी एक्सरसाइज हो जाती है साथ में। तो थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज भी ज़रूरी है भाई। तो यहाँ पर हमने हमारा जो टमाटर को कटोरी में निकाल लिया। अब इसके अंदर हम चॉप करेंगे हमारा पालक। अब देखिए कितना बारीक बारीक यहाँ पर है ना पालक चॉप होता है। धो के रख लिया, अच्छे से धो लीजिएगा, पालक के अंदर बहुत मिट्टी होती है।
है ना? तो थोड़ा थोड़ा डालती जाऊँगी, चॉप करती जाऊँगी, फिर वापस से डालती जाऊँगी, निकालूँगी इसको जब अच्छे से भर जाएगा ना तब इसको निकालूँगी, क्योंकि चॉप होने के बाद ये ज़रा सा रह जाएगा, फिर इसके अंदर और डालती जाऊँगी और चॉप करती जाऊँगी। तो देखिए दो बार में मेरा ये जो 200 ग्राम पालक मैंने लिया था, ये दो बार में हमारा चॉप हो गया है, आप देख सकते हो। मतलब जो लीफ लीफ थी ना, ऐसा नहीं कि एक बंच लिया वो 200 ग्राम का था, नहीं, लीफ को मैंने 200 ग्राम लिया और थोड़ा बहुत कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप पालक कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है पैन के अंदर तेल, करीबन दो चम्मच तेल है, ज़्यादा नहीं। अब थोड़ा सा हींग डाल दिया है और तकरीबन आधा चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल दिए हैं और लहसुन और हरी मिर्ची, आप चाहो तो थोड़ी अदरक भी ले सकते हो, मैंने नहीं डाली है। अदरक डालोगे तो टेस्ट और अच्छा आएगा। साथ में अभी प्याज डाल दिया है, इसको थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेते हैं, चलाते रहिएगा ताकि लगे ना, क्योंकि उतना ज़्यादा हमने ना तो घी लिया है या तेल जो भी है। और साथ में दो दो चम्मच जो है बेसन डाल देंगे, इससे तो सब्जी का फ्लेवर है ना बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। अब इसे ये देखिए लगातार चलाते ज़रूर रहना भाई, स्टील का पैन है, जलने भी लगता है। अब ये जो टमाटर हमने चॉप किया था ना, साथ में इसको भी डाल देते हैं। तो आप चाहो, आपको तेल पसंद है ज़्यादा तो आप तेल डाल सकते हो। यहाँ पे बिल्कुल चौथाई चम्मच हल्दी डाल दिया, एक चम्मच मिर्ची डाल दिया है, आधा चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर और थोड़े बहुत मसाले यार आपको जैसे पसंद है ना, आप कितना तीखा खाते हो उस हिसाब से। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक नमक केयरफुली डालिएगा क्योंकि बड़ी के अंदर भी कुक करते टाइम हमने नमक डाला था ना, इसलिए। अब इसको भी हम अच्छे से चलाते हैं बढ़िया तरीके से। तो अभी तो आपको ऐसा लग रहा होगा ना क्या है, मज़ा नहीं आ रहा। अब देखिए, अब इसमें हमने डाला है चॉप किया हुआ पालक, इसे भी हम अच्छे से कुक करेंगे। पहले ही बोल देती हूँ भाई, तेल मैंने कम डाला है, आप लोग चाहो, आपको तरी वाली सब्ज़ी पसंद है, आप अपने तेल की क्वांटिटी यहाँ पर बढ़ा सकते हो। अब ये थोड़ा सा पानी डाल दिया उस कटोरी के अंदर और इसको मिक्स करके थोड़ी देर स्लो फ्लेम पे ही ढक के छोड़ देंगे, इसे अच्छे से पकने देंगे। तो चलिए इसे हम ढक देते हैं और इसे कुक होने देते हैं थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए। तब तक हम चेक करते हैं हमारी मंगौड़ी हुई है या नहीं हुई है। देखो क्या गज़ब धुआँ आ रहा है, मस्त मज़ेदार। तो ये देखिए हमारी जो बड़ी है ना, ये कुक हो चुकी है। तकरीबन पाँच से छः सीटी मैंने लिया था स्लो फ्लेम पर। तो इस अब मैं साथ में लगा लेती हूँ आटा।
तो यहाँ पर जो मेरा आटा है ना, वो प्योर मतलब गेहूँ का नहीं है, साथ में मीसा भी है, जौ चना भी इसके अंदर थोड़ा सा डाला है। अब यहाँ पे देखिए हमारा पालक है ना, इतनी देर में कुक हो गया, हमारा आटा लग गया। अब ये जो हमारी मंगोड़ी है ना, ये भी कुक हो गई है। अब ये इसके अंदर हम डाल देते हैं और इसे बढ़िया तरीके से ना मिक्स कर लेते हैं। भाई जिन्हें पालक पसंद नहीं है उन्हें भी ये सब्ज़ी पसंद आएगी और जिन्हें मंगोड़ी पसंद नहीं है उन्हें भी ये सब्ज़ी पसंद आएगी। तो एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ, जो कुकर में मंगोड़ी रह गई थी ना वो उसके अंदर आ जाएगी। अब इसे थोड़ी देर अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर ढक के और पकने देंगे ताकि तरी vadi है ना थोड़ी सी वो इसके ऊपर आ जाएगी। ये देखिए अब लगा दिया हमने ढक्कन। अब ढक्कन खोल भी दिया है। तो ये देखिए कलर चेंज हो गया ना पहले से। अब इसमें हम एक और तड़का देंगे जो ऑप्शनल है, आप देना चाहो दे सकते हो, नहीं देना चाहो तो कोई बात नहीं है। अब यहाँ पे थोड़ा सा तेल डाला है, एक से डेढ़ चम्मच। अब ये तेल डालने के बाद थोड़ा सा इसमें हरी मिर्ची डाल, सॉरी रेड चिल्ली डाल दी। आप चाहे तो स्लिट की हुई ग्रीन चिल्ली भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, अदरक की जुलियाँ आप यूज़ कर सकते हो। और गैस को आप बंद कर देंगे तिल डालने के बाद, क्योंकि तिल बहुत तेज़ तेज़ चटकता है। और थोड़ा सा हींग डाल दिया है क्योंकि हींग का जो फ्लेवर है ना वो बहुत बढ़िया आएगा। ये देखिए थोड़ा सा तिल का कलर जो है चेंज हो गया है। वाह वाह वाह, ये देखिए सब्जी का कलर। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।